कैसे हैं दोस्तों अकसर हमसे इंट्रव्य के दोरान हमेशा विल्विभाप के बारे में जरूर पूच जाता है क्योंकि य। बहुत ही महत्रौन फोर्मूला है एक्स अंदर लेकिन हम जब भी जाते हैं इंट्रीविव लिए ओ तरología रेते हैं लेकिन के बार हमसे इंट्रीव द्वारा विलुकप ना पूछके डबल विलुकप के बारे में पूछ लिया जाता है कि क्या आपको डबल विलुकप आता है अब यहां पर हमने तयारी की थी विलुकप की यह आपको आता है विलुकप लेकिर आपने डबल विलुकप अभी की गई है वहीं शीट 2 के अंदर हमने employee name और location लिया हुआ है तो हमारी दो condition है पहली condition है हमें name निकालना है और उसी name की साहिता से हमें फिर location निकालना है यानि डबल में look up लगाना है एक ही cell के अंदर तो हमारी पहली condition क्या है सबसे पहले हमें name find करना है तो हम यहां पर जाएंगे simply equals to we look up type करेंगे bracket open अब यहां पर दोस्तों क्या दिया हुआ है look up value यानि किसके माधियन से हम search करना चाहरे है तो हमारी क्या है employee id है जो basic है जिससे हम search करना चाहरे है तो select करेंगे comma table area क्या है table area जिसमें से हम search करना चाहरे है कौन सी जगे है जहां से हमें result निकालना है तो हमारी जो table area है वह यह है तो हम B3 से लेके और E17 तक जाएंगे और इसको पूरे select करेंगे comma अब हमें क्या चाहिए name चाहिए तो name कहा है देखी one two two number पर हमारा name आ रहाते हैं पर two type करेंगे comma zero और bracket close enter तो देखी दोस्तो name आ गया चेक कर लेते हैं one double zero zero five ठीक है दोस्तो प्रोपरली काम कर रहा है अब हमारी second condition क्या है अब हमें इसमें location भी चाहिए इसी id के मादब से हमें location भी चाहिए तो double lookup कैसे लगेगा अब इसमें जाएंगे यहाप क्लिक करेंगे और lookup से पहले एक को lookup टाइप करेंगे bracket open अब lookup value हमारी क्या हुई यह lookup value यह हमने पहला lookup लगाया था तो इसको हम lookup value लेंगे तो comma simply और कुछ नहीं करना है अब हमारा table array क्या है मतलब जहां से हमें location find करनी है तो अब हम location कर जाएंगे sheet 2 में जाएंगे location find करनी के लिए औ क्या चाहिए हमें location इंडेक्सिंग में number हमें कौन से number मिलेगा तो one two second number location आ रहे है तो two comma zero bracket one और enter अब आप चेक कर सकते हैं 1001 1003 तो देखा दोस्तों आपने एक ही cell के अंदर हम double lookup कैसे लगा सकते हैं मुझे उमीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा यह आपको हम हमारा वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक करें और अन्य लोगों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारी नई वीडियो की जानकारी के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद